किसान साथियों, जय हमारे अमर शहीद, जय भारत। ये अमरूद की पौध है और अमरूद को कैसे लगाया जाए इसके बारे में जानकारी दे रहे हैं हम। अमरूद की तीन बहारें होती हैं, मृग बहार, अम्बे बहार और हस्त बहार। और इसका लगाने का सही समय होता है फरवरी, अप्रैल, जून और सितंबर। और इसका जहाँ पे चुनाव करना है, जिस जगह लगाना है आपको प्लॉट में या खेत में, उस जगह ये सुनिश्चित कर लें कि वहाँ पे जल भराव होना नहीं चाहिए और समतल भूमि होनी चाहिए। अगर जल भराव होता है तो निकल जाना चाहिए। इसके बाद आप वहाँ पे एक गड्ढा खोदिए। उस गड्ढा साठ गुणा साठ सेंटीमीटर होना चाहिए, लंबाई चौड़ाई गुणा गहराई। और अमरूद से अमरूद की दूरी तीन से साढ़े तीन मीटर होनी चाहिए। गड्ढा खोदने के बाद दो दिन के लिए छोड़ दें। दो दिन बाद बीस से पच्चीस किलो खाद लें और पचास ग्राम पोटास और पाँच ग्राम इसमें न्यूट्रॉन लें। इन चीज़ों का मिक्सचर करके उसमें आधा गड्ढा भर दीजिए। उसके बाद में आप पौधे को पन्नी सहित लेकर सावधानी से उसके अंदर रख के बाकी की मिट्टी उसमें मिक्सचर जो है डाल दीजिए। उसके बाद में अच्छा पानी दीजिए फर्स्ट टाइम भरपूर, और फिर उसकी देख रेख कीजिए। गर्मी के महीनों में इसका जो पानी का समय होता है वो सात से दस दिन के अंदर देना चाहिए और सर्दियों में पंद्रह से बीस दिन के अंदर देना चाहिए। और पानी इस तरीके से दें कि जल भराव ना हो, ताकि आपकी इस पौधे की ग्रोथ ना ख़राब हो और जड़ें विकसित रहें और ख़राब ना हो फंगीसाइड <clears throat> fungus खाकर। उसके बाद ये जब पौधा तकरीबन दो फीट का हो जाए तो इसका जो शीर्ष भाग होता है यहाँ से आप फर्स्ट कटाई कीजिए और ऐसा तीस से पैंतालीस दिन के अंदर होता है। शीर्ष कटिंग करने के बाद में साइड से नई शाखाएँ निकलती हैं और अच्छी इसकी कैनोपी तैयार होती है। उसके बाद में इसमें जो फल का अवधि आने का होता है वो समय होता है तकरीबन एक से डेढ़ साल में इसमें फल आने लगते हैं। प्रत्येक वृक्ष के ऊपर पचास से साठ किलो फल आते हैं। तो ये थी हमारी जानकारी, आपको कैसी लगी आप कमेंट में ज़रूर बताएँ और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर कीजिए और हमारे चैनल में ऐसी।